हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक है सूक्ष्मसिंचाईप्रणाली, MicroIrrigation। इस टॉपिक से रिलेटेड यह हमारा सेकंड वीडियो है, जिसके अंतर्गत आज हम सूक्ष्मसिंचाईप्रणाली की विशेषताएं एवं क्षेत्र क्षमता के बारे में अध्ययन करेंगे, सीखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सर्वप्रथम हम देखेंगे सूक्ष्मसिंचाईप्रणाली की विशेषताएं, features of micro irrigation system. चलिए स्टार्ट करते हैं। सर्वप्रथम है, इस प्रणाली में पौधों में जल आवेदन दबाव नली तंत्र के माध्यम से किया जाता है। अगला है, जल स्रोत से पाइपलाइन की सहायता से जल की आवश्यक मात्रा पौधों तक इस प्रणाली द्वारा पहुंचाई जाती है। अगला है, सिंचाई प्रणाली में आवश्यक दबाव हेतु पंप की अनिवार्यता होती है, अर्थात पानी को एक निश्चित दबाव के साथ पौधों तक पहुंचाने हेतु पंप प्रणाली अथवा पंप की आवश्यकता अनिवार्य होती है। अगला है, टपक सिंचाई प्रणाली में जल बूंदों के रूप में लंबी अवधि तक पौधों को उपलब्ध कराए जाते हैं। अगला है, इष्टतम वायु एवं जल संतुलन को बनाए रखने हेतु जल की कम दर अथवा कम मात्रा जड़ क्षेत्र में उपलब्ध करवाया जाता है। आगे है, सूक्ष्मसिंचाईप्रणाली की विशेषताओं के अंतर्गत अगला है, पौधों की आवश्यकता के अनुसार लगातार एक निश्चित अंतराल पर पानी दिया जाता है। मतलब एक निश्चित अंतराल पर, एक निश्चित अंतराल की समय अवधि पर पौधों को पानी उपलब्ध करवाया जाता है। अगला है, पानी की आपूर्ति सीधे पौधों को की जाती है, न कि खेत के अन्य क्षेत्रों में। इस प्रकार यह जल अपव्यय को कम करता है, अर्थात सूक्ष्मसिंचाईप्रणाली में पानी का ज़्यादातर हिस्सा पौधे के आसपास या पौधे के जड़ क्षेत्र के आसपास ही दिया जाता है, जिससे पानी का अपव्यय या पानी की हानि कम हो जाती है। अगला है, मिट्टी में नमी की मात्रा हमेशा मिट्टी की क्षेत्र क्षमता पर बनी रहती है, इसलिए फसलें लगातार और समान रूप से तेजी से बढ़ती है। सूक्ष्मसिंचाईप्रणाली के अंतर्गत जो भी पानी दिया जाता है वह उस क्षेत्र के क्षेत्र क्षमता पर ही बनी रहती है। आगे हम चर्चा करेंगे कि क्षेत्र क्षमता क्या होता है, जिससे कि आपको चीज़ें और आसानी से समझ में आएंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्षेत्र क्षमता क्या होता है उसको देख लेते हैं। क्षेत्र क्षमता अथवा FieldCapacity मृदा में से अतिरिक्त जल की मात्रा बाहर निकल जाने एवं नीचे की ओर गति कम हो जाने के पश्चात मृदा में उपस्थित जल अथवा नमी की मात्रा ही क्षेत्र क्षमता अथवा FieldCapacity कहलाता है। आगे देखते हैं, बारिश अथवा सिंचाई के पश्चात दो से तीन दिन बाद क्षेत्र क्षमता अथवा FieldCapacity की स्थिति निर्मित होती है। इसका कहने का तात्पर्य यह है कि बारिश यदि हुआ अथवा हमने जब सिंचाई किया तो उस पर्टिकुलर क्षेत्र में, उस निश्चित खेत में क्षेत्र क्षमता की जो स्थिति है वह दो से तीन दिन के बाद निर्मित हो पाती है। आगे चलते हैं, आगे हम लोग डिटेल से देखेंगे थोड़ा सा कि क्षेत्र क्षमता अथवा FieldCapacity क्या होता है, कैसे कार्य करता है। तो जल निकासी के उपरांत मुख्य रंध्रावकाश वायु एवं जल से भरा होता है। अब देखिए, मिट्टी में जो पोर स्पेसेस होते हैं, रंध्रावकाश होते हैं, उनको मुख्यतः दो कैटेगरी या दो वर्ग में रखा जाता है। पहला है मुख्य रंध्रावकाश और दूसरा होता है सूक्ष्म रंध्रावकाश। अब ये रंध्रावकाश क्या होता है, तो मृदा के अंदर जो खाली जगह पाया जाता है वह मृदा रंध्रावकाश कहलाता है। तो जो मृदा का मुख्य रंध्रावकाश होता है वह वायु एवं जल से भरा रहता है। किसके उपरांत? तो जल निकासी के उपरांत। जल निकासी मतलब किसी क्षेत्र से अतिरिक्त पानी की मात्रा को बाहर निकालना, वह जल निकासी कहलाता है। ठीक है, आगे देखते हैं। तो जो सूक्ष्म रंध्रावकाश होता है वह केवल जल से भरा होता है, मतलब वहाँ पे वायु उपस्थित नहीं होता है। तो मुख्य रंध्रावकाश स्थिति एवं सूक्ष्म रंध्रावकाश की जो स्थिति होती है उनको एक साथ मिलाकर क्या कहा जाता है? क्षेत्र क्षमता कहा जाता है। आगे चलते हैं, FieldCapacity को फसल की वृद्धि के लिए आदर्श माना जाता है। जो FieldCapacity है अथवा क्षेत्र क्षमता की जो स्थिति है वह किसी भी फसल की वृद्धि के लिए आदर्श मानी जाती है। आज के वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।